now text tool events बाकी एक टूब्स डेंगे name text tool के अंदर काफी सारे तोल्स होता है अभी देहते हैं कि class के time तख कितना के सम आ सकते हैं simply normally हम text tool ले रहें जैसे के photoshop में लेता है text tool active किया है जैसे हमने photoshop इकНе text work डॉख कर सब्सक्ती की है bef़िए इसे ही हम यहां पर भी करेंगे, चीक है, इस तरीक सा, इसके अंदर defaulted मैं पास text आ गया है, double click करके, मैंने square से remove कि, अब आप जो भी लिखना चाँ रहे हो, वो आप लिख सकते हो, चीक है, size वगएर जो भी है, वही आप control T प्रेस करो, या जो है, आप window में जाके character खुल सकते हैं, या जो है, यहां पर आपके options भी आपके पास होता है, यह रहे, character का अलग होता है, और paragraph का अलग होता है, चीक है, basically मैंने site पर रखा हुआ है, तो मैं यहीं से use करती हूँ, मेरी अपनी आदत है, यहां से मैंने इसको खुला, आप आपने जो भी text देना है, style वो आप choose कर सकते हैं, regular रखना है, thin रखना है, bold रखना है, जो भी आप इसको जो हैना property देना चाहरे हैं, वो आप यहां से दे सकते हो, like मैंने bold दिया ऐसे, size increase करने के लिए हमारे पास यह option होता यहां पर लिखा भी होता है, set the font size, अब यह six points है, मैं इसका size increase कर रहे हूं, इसी तरीके से हमने photoshop में भी यह चीज सीखी थी, के बराबर में हमारे पैसे एक और option था, जो line था, leading, set the leading, इसको पर लिखा हुआ है, जिबके इसका मतलब है कि आप दर्मियान में कितनी line का size इसको control करना चाहरे है, ज्यादा करना चाहरे है, कम करना चाहरे है, तो आप यहां से कर सकते हो, easy, कम, ज्यादा, चीक है, इसी के नीचे हमारे पास एक चीज लिखी है, side the tracking of the selected characters, यानि कि जो characters है, इसके आप tracking को भी adjust कर सकते हो, tracking का मतलब है कि character के दर्मियान के space को, यह आपको चीज़े याद होंगी, तो आपका concept ज्यादा अच्छे से clear होगा, दर्मियान में आपको character के spacing ज्यादा लग रही है, आप इसको minus में भी कर सकते है, यह normal zero है, मैं इसको minus कर रही हूँ, जैसे कि यह minus 50 तो यह बहुत close होगा, और अगर आप इसको दर्मियान में ज्या आप पूरा overall आगे तक लिजाना चाहरी हूँ, तो वो भी आप कर सकते हो, इस तरही किसा है, यह भी आप कर सकते हो, आप की मरसी है, simple normal tracking थी, जो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, ठेक्या, simply यह जो है, आपके text को ही resize करने का काम करता है, यह आपको option, ठीक है, लेकिन horizontal, पर लिखा भी आ रहा होगा, horizontal scale, ठीक है, यानि कि आपका जो text है, वो horizontally बढ़ा हो जाएगा, बढ़ा के मतलब यह है, कि अगर देखा जाए, तो यह horizontally stretch हो जाएगा, ठीक है, तो simply just stretch करने का काम करेगा, resizing होगी, लेकिन horizontal scale में, ठीक है, इस तरही के से भी, आप आगे बढ़ use कर रहे होते हैं, और जादे तरह हम लोग अपना text को proportionally ही resize करते हैं, लेकिन अगर फिर भी आपको कभी need हो, इस option के use करने की, तो आप कर सकते हैं, उसके तो यह आपका horizontal scale होता है, जबकि यह आपका vertical scale होता है, आप vertically इसको resize कर सकते हैं, अगर आपने करना है, तो यह देखा ठीक है, इसको मैं वापस से 100 कर देते हूँ, इसके बाद कि हमारा जो option होता है, यह आपका rotate करने का काम कर रहा होता है, देखो इसके उपर लिखा वा भी है, बतलब यह circle भी बनावा है, rotating का, ठीक है, किस तरी से rotate, कि आपका एक एक, जो है न, करेक्टर, यानि कि आपका एक एक जो alphabet है, वो उसी जगह पे रहते हुए rotate होना शुरू हो जाएगा, clockwise भी होता है, और anti-clockwise भी होता है, अब आपकी मर्जी है, आप जिस तरफ भी rotate करना चाहरे हो, clockwise करना चाहरे है, या anti-clockwise करना चाहरे है, as you want, इसको आप साइड में रख दे करना चाहरे हैं, तो कर सकते हैं, इस option के, वापस इसको हम सीधा कर देता है, अब हम आज जेते हैं, नीचे की तरफ, यह वही options आपको दिखाई दे रहे होंगे, जो हमने फोटोशॉप में जीट किये थे, पढ़े थे, इस के अंदर आपके पास जो है, डबल टी ऑप्शन दिखाई दे रहे, यानि के, जैसे कि हम आरे पास फोटोशॉप में था, इसका मतलब है, ओल कैप्स लिखाव भी है, इसके उपर, यानि के, अगर आपने कोई टेक्स स्मॉल में टाइप किया है, और आपको तमाम टेक् ठीकिए है, तो आप उसका मॉल में चेंज नहीं कर सकते, इस चीज का ख्याल रखियागा, इसलिए जब भी आप टािपिंग करो, हमेशा स्मॉल में टाइपिंग करें, हाँ, sentence के इसके तूर टाइपिंग कर सकते हैं, यानि कि जो हैना, first letter कैपिटल और बागी के small, first letter कैपि मैंने यह पर लिखा capital में अब मैं इसको small करना चाहरे हूँ यह आपको small का काम कर रहा होता है जब कि मैं इस पर का काम करती हूँ तो आप यह देख सकते हो small हो रहा है नीचे की तरह मतलब दो तरह के small होता है कि हमने Photoshop में भी read out किया था ठीक है कि आपका text capital ही रहता है लेकिन उसका size small की तरफ चला जाता है और second आपका overall text है small हो जाता है जैसे अपना type क्या होता है अगर आपका भी capital देदो तो आप उसको यहां से small भी कर सकता है ठीक है Now next हमारे पास जो है basically वो है superscript tool superscript tool भी हम photoshop में read कर चुके हैं पढ़ चुके हैं इसके वारम है simply यह आपको क्या काम करता है उपर देखो छूटा सा one बनावा इड मेंस का यह आपका power बनाने का काम करता है और subscribe tool आपकी base बनाने का काम करता है अच्छी का power and base इसके अंदर भी अगर जैसे के इसमें तो illustrator में हमें power base की need नहीं होती है जैसे के H2 वगएरा notes वगएरा हम इसमें type नहीं कर रहे होते लेकिन अगर कोई catalog वगएरा बना रहे हैं तो उसके अंदर हमें लाजमी कहीने कहीन पर इस तरीके से यूज करने की ज़रूरत पढ़ जाती है अगर वो chemistry या physics related कोई catalog है तो या निकर science से related कोई catalog है तो या जिसे के उसके अंदर अगर temperature की बात कर दी जाए like 100 degree centigrade तो degree का जो option है obviously वो हमारा उपर की तरफ 100 उपर की तरफ जाके बनेगा चीक है तो इसी तरीके से यह चीज मैं आपको करके दिखा देती हूँ simply date के लिए भी हमारा जो है न यही चीज़ों का जिसे के मैं आप लिख दू 24, 14 लिख लिख लिए ता 14th September चीक है अब यह जो 14th का टी है obviously यह आपका उपर की तरफ small लोगा like this जिसे बहुत कम ही इसमें नीड होती है subscribe की लेकिन wilford example के तोर पर अगर need हो तो आप subscribe का option भी use कर सकते हैं जिसे के मैं सबसे easy example आपको H2O से समझा देते हूँ यह बहुत चोटा लिख रहा है क्यों क्योंकर superscript का option active था मैं इसको unactive कर रही हूँ उसी क्यों पर क्लिक करके now 2 को हम select कर रहे है और subscribe then see ठीक है now सबको हम sight कर देते हैं इसके बाद वाला जो option है बिसे के लिए खुद ही show कर रहे हैं यह underline का option है और यह strike throw का option है अगर आपने कोई heading दी है किसी भी चीज़ की आपने कोई भी heading दी हुई है या लाइक मैं चीसे के यह पर लिख देते हूं illustrator मेरी caps lock on है मैं ज़रा उसको off कर रहे हूँ ठीक है और यहां से subscribe का option को unactive कर रहे है अब आपने यह illustrator लिख आगर आप इस कंडर लाइन देना चाहरे हैं तो भी आप दे सकते हैं इस option के ठीक हो यह अगर आप का option अप्लाइ करना चाहरे हैं इन जगाओं के लिख कर सकता है इसके इलावत जो है अगर diagonally cross करना है तो फिर हम यहां से line tool यूज कर रहे होते हैं ठीक है line tool में last class में आपको समझा चुक्या हूँ simply यह तो आगया आपका characters related overall आपकी जो प्रॉपर्टी से वह मैंने आपको बता दी है अभी हम बात कर लेते हैं अपने paragraph से related चीक है मैंने यह पर एक paragraph ड्रो किया है sorry paragraph type टाइप तो हम नहीं करेंगे क्योंकि जह है इलिस्टेट में पहले से ही हमाई एक dummy text मल जाता है copy आपकी जाता है इसटाओ font में चेंच कर लेते हूं यह से एक character का जिस तरीक से हमारा जो paragraph का जैसे font होता है ऐसा रख लेते हैं यह हम इसकी जगह लिख लेते हैं the quick brown fox jumps over the lazy dog यह एक ऐसा sentence है basically जिसके अंदर हमारे ABCD के 26 alphabets यूज होते हैं आप चाहो तो इसको देख भी सकते हो इसमें लाज़मे ABCD overall A to Z तमाम alphabets यूज हूए वे होंगे इसके अंदर कोई ऐसा alphabet नहीं है जो इस sentence में यूज नहीं है इसी वज़े से जो students या जो लोग अपने typing fast करना चाहरे होता है तो वो यह line बार बार लिख रहे होता है ठीक है मैंने बहुत बहुत पहले लिखती थी अब मैं नहीं लिखती बार बार लिखते हैं इस तरीके से ना समाम alphabets मावजूद हैं जो हमारी overall ABCD में होते हैं English में होते हैं अब मैं इसी के copy नहीं कर लेते हूं बार बार या इसको sentence नहीं बनाते हैं इस तरीके से कर लेता है ठीक अभी एक मेरे पास एक paragraph आगे जिसके मैंने कोई typing हो गारे की विए हो paragraph के properties क्या होती है simply आपको यहां पर भी मिल जाएंगी text यहां पर टेक्स टूल active करोगे या नॉमरी अपने text को ही active कर लोगे select कर लोगे तो control बार में उपर paragraph के properties आ जाएंगे ठीक है otherwise मैंने यहां पर side में panel में add करके रखी हुई है अगर आपको यह नहीं आता कि किस तरीके से करते हैं तो मैं आपको last video में समझा चुकी हूं class में समझा चुकी हूं अब मैं आ रही हूं यहां पर paragraph पर simply यहां पर यह aligns वगरा आ जाती है paragraph के अंदर जादा कुछ नहीं होता बस aligns का होता है indent होता है और यह hyphenate वगरा होता है बिल्कुल equal line में आया है ठीक है align हुआ है एक line में ठीक है इसी तरीके से अगर आप अपने text को center align करना चाह रहे हैं तो आप center align पे click करोगे तो आपका जो पूरा paragraph है वो आपके box के center में align हो जाएगा ज्यादतर center align वगरा हम तब यूज कर रहे होते हैं जब हम अपनी heading center से start करते हैं या हमारे overall काम ही center में रखकर हम कर रहे होते हैं अपने artboard के ठीक है और हम लोग left align वगरा तब दे रहे होते हैं जब हमने footer में कोई आपनी contact details वगरा दी होती है कोई भी designing करते हैं तो तब हम left align करते हैं और बाज वकात ऐसा भी होता है कि designing हमारी ऐसी होती है कि उसके ओपर हमारी left align अच्छी लग रही होती है कोई हम add design कर रहे होते हैं या कुछ भी अगर हम design करेंगे तो हम उस चीज के उपर जिस तरी की alignment अच्छी लगेगी अब वैसे उसको align कर सकते हो तो आपने अगर alignment अपनी change कर नहीं है चाहिए वो paragraph की हो चाहिए वो अपने text की हो normal अपनी heading की हो तो वो आप इसके through कर सकते हैं ठीक है इसके इलावा जो है यह आगे की alignment होती है कि हम बहुत कम use करते हैं क्यूंकि हमारे client को पसंद नहीं आती हैं पसंद इसलिए नहीं आती हैं क्यूंकि यह सब justify align होती है ठीक है left, center, right यह ठीक है लेकिन आगे की सारी justify aligns होती है justify कि तरीके से यह justify होगी left side पर यह justify होगी center यह justify होगी right और यह overall justify होगी अब justify में होता क्या है basically justify में यह होता है कि यह जो आपका text box है यह आपका text box के left right दोनों तरफ से equally line में arrange कर देता है आपके text को बस last वारी line आपके left के तरफ align हो जाती है कुछ इस तरीके से equal left equal right और जो last वारी line है वो left side पर align हो जाएगी ठीक है यह क्लाइं को क्यों नहीं पसंद आता क्योंकि इसमें क्या होता है कि जगह जगह पर कम ज्यादा space आ जाता है context यानि कि जू words है उनके दर्म्यान में ठीक है यहां पो जादा space है यहां पर design space आह पर become space यह वह थी कम तो फिर हम यह ये यूज नहीं पर रहे होता है इसी तरीके से अगर यह जिस्टिफार सेंटर लें तो यह सब एक्वल ही रहेगा जैसे लास्ट वाली लाइन पर लाइन हो चाहिए ऐसे और यह जो है इसमें क्या हुआ कि आपकी जो लास्ट लाइन है वह भी इक्वली ही अगर आप चाहू तो, ठीक है, अब जैसे के, साइज मैसकर कर देती हूँ, छोटा, अब बॉक्स मैसकर कर देती हूँ, यहाँ पर बड़ा हूँ, ठीक है, परग्राफ, जिस्टिफार, इसमें मुझे फायदा क्या हुआ, मुझे यहाँ पर अपने टेक्स पर आकर, यहाँ से करेक्टर स्पेसिंग बढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ी, ठीक है, अगर मुझे अपने नाम के नीचे कोई टाइग लाइन देनी थी, जैसे ग्राफिक्स डेजाइन की, ग्राफिक्स इसमें मुझे टेक्ट लाइन देनी थी तो वह एजिली हमने डिवाइट कर देए, साइज हम छोटा कर लेते हैं, जैसे तो यह थोड़ा से फाइला हो जाता है, जैस्टिफायर लाइन के लिए तो इन जगाउं के लिए थोड़ी बहुत, यूज कर लेते हैं, ठीक है, और अगर सिर्फ एक ही नाम होगा, एक ही वर्ड होगा, तो वो इस तरीके से उसको पूरा डिवाइट कर देगा, उतने पाइट में जितना आपका बॉक्स होगा, टेक्स बॉक्स, I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और भाई अग